Hello friends, a very good morning all of you. Bansur P G college की ऑनलाइन क्लास में आप सबका स्वागत है। आज हम B A part first English literature के paper second prose and fiction से प्रीवियस ईयर एग्जाम में आए शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चंस के बारे में डिस्कस करेंगे। तो आज का हमारा फर्स्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, What was Lord Bryce opinion about democracy? Lord Bryce का लोकतंत्र के बारे में या डेमोक्रेसी के बारे में क्या मत था, ओपिनियन क्या मत था या क्या विचार था? इसका आंसर है Lord Bryce expressed doubt about the feasibility of real democracy except in small countries like Switzerland and Scandinavia. Doubt का अर्थ होता है संदेह, कि लॉर्ड ब्राइस ने स्विट्जरलैंड और स्कैंडिनेविया जैसे छोटे देशों को छोड़कर अन्य देशों में लोकतंत्र के सफल होने के बारे में संदेह व्यक्त किया था। Next important question number second, why is democracy only a name? Why is democracy only a name? लोकतंत्र या प्रजातंत्र महज एक नाम क्यों है? तो इसका आंसर है the elect the elected representatives have not only independence or initiative since they are helpless tools of a vast machine. Vast machine का मतलब होता है विशाल मशीन्स, टूल्स का मतलब होता है पुर्जे। रिप्रेजेंटेटिव, रिप्रेजेंटेटिव का अर्थ होता है प्रतिनिधि, इंडिपेंडेंस का अर्थ होता है स्वतंत्र, इनिशिएटिव, इनिशिएटिव का अर्थ होता है कार्य करने की स्वतंत्रता। इनिशिएटिव का अर्थ होता है कार्य करने की स्वतंत्रता, कि निर्वाचित प्रतिनिधियों को स्वयं कार्य करने की स्वतंत्रता या पहन नहीं मिल पाती है, क्योंकि वे एक विशाल मशीनी तंत्र में असहाय पुर्जे के समान है। They votes the members are not influenced by their convictions of the arguments in the assembly or even the views of their constituencies. Constituencies, constituencies का अर्थ होता है विधायिका, कि विधायिका में सदस्यों के मत उनके विश्वासों या तर्कों से प्रभावित नहीं होते, यहाँ तक कि उनके जो चुनाव क्षेत्र होते हैं, चुनाव क्षेत्र की आकांक्षाओं को भी महत्व नहीं मिल पाता है। The discussion in unreal, the debate is unnecessary, this democracy is only a name. Debate का अर्थ होता है बहस करना, अननेसेसरी का अर्थ होता है अनावश्यक, डेमोक्रेसी होती है लोकतंत्र। जो विचार विमर्श होते हैं वह अवास्तविक है, जो बहस होती है वह अनावश्यक है। इस तरह से लोकतंत्र महज एक नाम है। Next important question number third, write the main ideas described in the essay Democracy. निबंध डेमोक्रेसी में वर्णित मुख्य विचारों को लिखिए। इसका आंसर है the essay is an extract from the book Kalki or the future of civilization composed by doctor S Radhakrishnan. Extract, extract का अर्थ होता है लिया हुआ होना, लिखा होना। सिविलाइजेशन होती है सभ्यता, कंपोज्ड का मतलब होता है लिखना। यह निबंध डॉक्टर एस राधाकृष्णन द्वारा लिखित पुस्तक काल्की, काल्की और the future of civilisation नामक पुस्तक से लिया गया है। In this essay doctor Radhakrishnan writes about democracy in the present day world.
इस निबंध में डॉक्टर राधाकृष्णन वर्तमान संसार में प्रजातंत्र की स्थिति के बारे में लिखते हैं। He says that democracy should give freedom to the individual. However, it is not so anywhere in the world. वह कहते हैं कि प्रजातंत्र में व्यक्ति की स्वतंत्रता अधिकतम होनी चाहिए, यद्यपि ऐसा संसार में कहीं भी नहीं है। Author says that we must strive for some better way of conducting human affairs than the lottery of the ballot box. Ballot box का अर्थ होता है मतदान। लेखक कहता है कि समाज के कार्यों को चलाने के लिए हमें मतदान की लॉटरी की व्यवस्था से अधिक अच्छी व्यवस्था खोजनी चाहिए। Next important question number fourth, how our present education is accountable for ignorance, lack of discipline and low taste. Ignorance होती है अज्ञानता, लैक ऑफ डिसिप्लिन का मतलब होता है अनुशासन में कमी, और लो टेस्ट का अर्थ होता है निम्न स्तरीय रुचि, रुचि में नीचा होना। हमारी अज्ञानता, अनुशासनहीनता तथा निम्न स्तरीय रुचियों के लिए वर्तमान शिक्षा किस प्रकार उत्तरदायी है। अकाउंटेबल का मतलब होता है उत्तरदायी होना। तो इसका आंसर है though educational facilities have increased considerable, the schools and colleges do not really trained our minds. Trained our minds. यद्यपि शैक्षणिक सुविधाओं में वृद्धि हुई है, किंतु विद्यालय एवं कॉलेज हमारे मस्तिष्क को वास्तव में प्रशिक्षित नहीं करते। एजुकेशनल फैसिलिटीज़ का अर्थ होता है शैक्षणिक सुविधाएँ। इंक्रीज्ड कंसिडरेबली का मतलब होता है उचित वृद्धि करना, उचित वृद्धि होना। The education that is given is not true education. It has become more easy to get into a college and more difficult to get education.
जो शिक्षा दी जाती है वह वास्तविक शिक्षा नहीं है। कॉलेज में प्रवेश पाना आसान हो गया है, किंतु शिक्षा पाना उतना ही कठिन हो गया है। We are taught to read but not trained to think. The knowledge given in colleges and by press, radio and television is scrappy and not deep. Scrappy का मतलब होता है छिछला या सतही। हमें पढ़ना सिखाया जाता है पर सोचने के लिए शिक्षित नहीं किया जाता। कॉलेज में प्रदान की गई शिक्षा तथा प्रेस, रेडियो तथा टेलीविज़न द्वारा दी गई शिक्षा गहन न होकर छिछली या सतही है। As mass is the most significant factor, its opinion prevail over those of the thinking few. As a result of these conditions in democracy, ignorance, indiscipline and lower taste have taken place. अतः सभी विचारों में जनता की सोच ही व्याप्त रहती है, कुछ गहन विचारकों की राय नहीं। परिणाम स्वरूप प्रजातंत्र में ignorance, indiscipline and lower taste ने अपना स्थान बना लिया है कि अज्ञानता, अनुशासनहीनता तथा निम्न रुचियों ने अपना स्थान बना लिया है। Next important question number fifth, democracy in its actual working according to S Radhakrishnan in anti democratic explain. Anti democratic का अर्थ होता है विरोधी। राधाकृष्णन के अनुसार प्रजातंत्र अपनी वास्तविक कार्यशैली में प्रजातंत्र विरोधी है। एंटी डेमोक्रेटिक का मतलब होता है प्रजातंत्र विरोधी। और what conclusion does the author draw in the essay democracy. Conclusion का अर्थ होता है निष्कर्ष, कि डेमोक्रेसी नामक ऐसे में लेखक क्या निष्कर्ष निकालता है। तो इसका आंसर है the author at the end of essay comes to conclusion that political life of a community depends of the number of independent minds.
कि निबंध के अंत में लेखक इस निष्कर्ष पर पहुंचता है कि किसी देश या समुदाय का राजनीतिक जीवन उसके स्वतंत्र विचारकों पर डिपेंड करता है। The play of thought and action is essential for the health of a community. समाज की प्रगति के लिए विचारों तथा कार्यों का होना आवश्यक है। This can not be had in present arrangement. Democracy in its actual working is anti democratic. वर्तमान प्रणाली में यह स्थिति प्राप्त नहीं की जा सकती। अपने वास्तविक क्रियात्मक रूप में प्रजातंत्र अप्रजातांत्रिक रहा है। We must strike for some better way of conducting human affairs than the lottery of the ballot box. अतः हमें वोटों की लॉटरी की प्रणाली के स्थान पर मानव के शासन के कार्यों को चलाने के लिए कोई इससे अधिक अच्छा तरीका खोजना ही पड़ेगा। Next important question number six, how should bribing be taught according to Belloc? Bribing, bribing का अर्थ होता है रिश्वत देना। कि बेलोक के अनुसार रिश्वत देना किस प्रकार सिखाया जाना चाहिए। इसका आंसर है according to Belloc bribing should be taught practically. A child should be taught that a bribing one should neither be greedy nor offer too much or too little. Belloc के अनुसार रिश्वत देना व्यवहारिक रूप से सिखाया जाना चाहिए, प्रैक्टिकली रूप से सिखाया जाना चाहिए। एक बच्चे को सिखाया जाना चाहिए कि रिश्वत के मामले में न तो किसी को लालची होना चाहिए और न ही बहुत अधिक अथवा बहुत कम रिश्वत का प्रस्ताव देना चाहिए। Next important question number seventh, Naoroji notice different moods of nature while in jail. Discuss any two of them.
Nehru ji ने जेल में रहते हुए प्रकृति के विभिन्न रूप देखे, उनमें से किन्हीं दो का वर्णन कीजिए। इसका आंसर है, Nehru ji saw different moods of nature in jail. He enjoyed the spring season in jail. Pleasant breezes blew and give new joy to him. He enjoyed the rainy season and its effect on nature. कि नेहरू जी ने जेल में प्रकृति के विभिन्न रूप देखे, उन्होंने जेल में बसंत ऋतु का आनंद लिया। सुहावनी हवा चलती थी और उसे आनंद देती थी। वह बरसात के मौसम में प्रकृति पर प्रभावों का भी आनंद लेते थे। Next important question number eight, what was the new animal that Nehru saw in Dehradun jail and how does he describes it? वह नया जानवर कौन सा था जो नेहरू ने देहरादून जेल में देखा और वह उसका किस प्रकार वर्णन करते हैं? इसका आंसर है, the new animal that Nehru saw in Dehradun jail was the pangolin. He describes it something between a lizard and a crocodile, about 2 feet long with claws and scaly covering. Scaly covering का अर्थ होता है छिलकेदार चमड़ी। कि वह नया जानवर जो नेहरू ने देहरादून जेल में देखा वह एक पेंगोलिन था। वह वर्णन करते हैं कि वह कोई, ए, वह कोई लिजार्ड या फिर क्रोकोडाइल के बीच का कोई जानवर है, यानी कि छिपकली और मगरमच्छ के बीच का कोई जानवर है जो दो फुट लंबा है और छिलकेदार चमड़ी है। Next important question number ninth, write an introductory note on the essay Animal in Prison. निबंध एनिमल इन प्रिजन पर एक परिचयात्मक टिप्पणी लिखिए। इसका आंसर है, this essay has been taken from Nehru's autobiography. This essay has been taken from Nehru's autobiography. Nehru remains, Nehru remains in Dehradun jail for more than 1 year. In this essay, he recalls his days of prison life where he came in contact of various kinds of insects and animals.
यह निबंध नेहरू जी की ऑटोबायोग्राफी से लिया गया है। नेहरू जी देहरादून जेल में एक वर्ष से भी अधिक समय तक रहे। इस निबंध में नेहरू जी अपने जेल के दिनों की याद, जेल के दिनों की याद ताज़ा करते हैं, जहां वे कई प्रकार के कीड़े मकोड़े तथा जानवरों के संपर्क में आए। वेरियस होते हैं, वेरियस काइंड्स का मतलब होता है अनेक प्रकार के, इंसेक्ट्स होते हैं कीड़े मकोड़े, एनिमल्स होते हैं जानवर। ऑटोबायोग्राफी का मतलब होता है आत्मकथा। The essay throws interesting light on the different animals and their attachment with Pandit Nehru. It also reveals Nehru as a lover of nature and animal life. यह निबंध विभिन्न प्रकार के जानवर तथा उनके प्रति नेहरू जी के प्रेम पर प्रकाश डालता है। इसमें हमें प्रकृति प्रेमी तथा जानवरों से प्रेम करने वाले नेहरू जी के बारे में भी पता चलता है। नेक्स्ट और लास्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है number ten, what details of different kinds of insect does Nehru give in the essay? इस निबंध में नेहरू जी विभिन्न प्रकार के कीड़े मकोड़ों के बारे में क्या विवरण देते हैं? तो इसका आंसर है Nehru often observed animal visitors that were not welcome because these were dangerous to life. Dangerous का मतलब होता है खतरनाक। यह नेहरू जी प्राय नए जानवरों को भी देखा करते थे जिनका स्वागत नहीं किया जा सकता था, क्योंकि ये जीवन के लिए बहुत खतरनाक होते थे। In these visitors there were scorpions, snakes and centipedes. Centipedes का मतलब होते हैं, होता है कन खजूरे। स्नेक्स का मतलब होता है सांप। स्कॉर्पियंस का मतलब होता है बिच्छू। इन जानवरों में बिच्छू, सांप तथा कन खजूरे मौजूद थे। Scorpions were found in the most unlikely places. बिच्छू प्राय अप्रत्याशित जगहों पर मिलते थे। Nehru ji sorry centipedes horrified Nehru ji much more.
नेहरू जी को कन खजूरों से विशेष रूप से डर लगता था। In Nehru's cell there were big bears, mosquitoes, flies, wasps and hornets. Hornets का अर्थ होता है लखेरिया। वास्प का अर्थ होता है, हॉर्नेट्स का मतलब होता है लखेरिया, वास्प का मतलब होता है बरे, मॉस्किटोज का मतलब होता है मच्छर। नेहरू जी को खन खजूरे से विशेषकर डर लगता था। नेहरू जी की कोठरी में मच्छर, मक्खियाँ, बरे व लखेरिया आदि थे। He was determined to kill all wasp. Nehru ji सब बरों को मारने को कटिबद्ध थे या मारने के लिए निश्चित थे। Bats used to fly in the dusk. Dusk का मतलब होता है संध्या काल और बर्ड्स का मतलब होता है चमगादड़, कि संध्या के समय चमगादड़ उड़ा करते थे। They were hateful to Nehru. He noticed ants and white ant and other insects. Nehru ji को उनसे घृणा थी। उन्होंने चींटियाँ, दीमक तथा अन्य कीड़े भी देखे। The lizard of the cell crept slowly and pursued their prey. Pursued their prey का अर्थ होता है शिकार का पीछा करना, कि कोठरी की छिपकली धीरे से चलती थी तथा अपने शिकार का पीछा करती थी।